Hello everyone, welcome to my channel. So ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है हम सभी ऑनपेसिवियंस के लिए। एक्चुअल में हम एक डिजिटल वर्ल्ड में काम कर रहे हैं और ये होना स्वाभाविक है, आपको इससे घबराना नहीं है। अगर आपने कुछ भी मिस्टेक की तो एक्चुअल में आपका डेटा पूरा का पूरा उस थर्ड पार्टी के पास चला जाएगा, आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसीलिए बी केयरफुल। ये वीडियो हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स के लिए, और डरना बिल्कुल नहीं है। एक्चुअल में ये वीडियो के थ्रू मैं डराना नहीं चाहता हूँ, लेकिन कुछ स्टेप हैं जो आपको फॉलो करने हैं। हम सभी फाउंडिंग मेंबर जानते हैं कि मिस्टर एस ने बताया था कि जिन सभी फाउंडिंग मेंबर्स ने विड्रॉल लगाया है तो वो अपने ईमेल को चेक करते रहें, अल्टरनेट ईमेल एंड ओ मेल को चेक करते रहें। तो my friends, अभी क्या हो रहा है कि अभी बहुत सारे लोगों को ईमेल आ रहे हैं और हम सब लोग जानते हैं जिन्होंने विड्रॉल नहीं लगाया उनको भी ईमेल आ रहे हैं। तो वहाँ पे ईमेल मेरे पास भी आया, वहाँ पे ईमेल जब मेरे पास आया तो वहाँ पे क्या मांग रहा है, वहाँ पे मांग रहा है भाई आप अपना फ़ोन नंबर दें, अपना ईमेल आईडी दें, अपना ये दें, अपना वो दें एंड बैंक डिटेल दें। तो ये सब चीज़ें मांग रहा है। तो एक्चुअल में वो ईमेल फेक है। मैं, मुझे पता चल गया कि वो एक्चुअल में ईमेल फेक है और वो किसी बंदे के थ्रू ईमेल मार्केटिंग किया हुआ ईमेल है। और हम सभी लोग जानते हैं कि जो डेटा है एक्चुअल में वो पूरी दुनिया के पास में हमारा डेटा है, क्योंकि हम डिजिटल वर्ल्ड में बहुत पहले से ही काम कर रहे हैं। अगर हम ए डब्ल्यू एस में काम कर रहे हैं या फिर गूगल पे कोई भी चीज़ें सर्च करते हैं तो डेटा एक्चुअल में हम बहुत सारी कंपनी को देते रहते हैं कि हमें क्या पसंद है, हमारी ईमेल आईडी क्या है, तो बहुत सारी चीज़ें देते रहते हैं। तो ये कोई बहुत आम बात है। ये आप इसलिए आपको टारगेट किया जा रहा है क्योंकि आप डिजिटल इंडस्ट्री को जानते हैं और आप इसमें अगर फंस जाओगे तो बहुत बड़ा आपके साथ में खेल हो जाएगा। अभी वहाँ पे आपको एक ईमेल आएगा या फिर बहुत सारी ईमेल आ सकती हैं आपको, तो वहाँ पे आपको फ़ोन नंबर मांगने को बोलेगा कि आपका फ़ोन नंबर क्या है, एंड then उसके बाद में आपका ये आपका आईडी, आईडी कार्ड, कार्ड क्या है, आपका ईमेल आईडी क्या है, एक्चुअल में जो दूसरा ईमेल आईडी वो क्या है, एंड उसको कंफर्म करने के लिए बोलेगा। पता है जो ईमेल करते हैं उनको खुद ही पता नहीं होता है कि ये एक्टिव ईमेल है या नहीं है, तो इसलिए वो रिप्लाई के रूप में वो चेक करते हैं कि वो एक्टिव ईमेल है या फिर नहीं है। फिर उसके बाद में वो एक्टिव ईमेल और इनएक्टिव ईमेल को छांट देते हैं, इसको बोलते हैं ईमेल मार्केटिंग। सपोज कि उन्होंने एक लाख लोगों को ईमेल भेजा एंड एक लाख लोगों के ईमेल में उन्होंने देखा कि मात्र बारह सौ ही लोगों का रिप्लाई आया, तो मतलब कि जो जितनी ईमेल थी वो बेकार चली गई हमारी, वो बारह सौ लोग ही एक्टिव हैं जो ईमेल को चेक करते हैं। अब वो क्या करते हैं, बारह सौ लोगों को वो टारगेट करते हैं। किस आधार पर टारगेट करते हैं कि उन्होंने पिछले तीस दिनों के अंदर क्या एक्टिविटी की, उनको पता होता है, पता होता है वो डेटा खरीदते हैं दूसरी कंपनियों से कि एक्चुअल में गूगल पे जाकर के ये क्या कर रहा है एंड अमेजॉन पे जाकर के क्या कर रहा है, तो उसी तरह से वो टारगेट करते हैं। अब वो बारह सौ लोगों को फिर से टारगेट करेंगे। वो आपको, आपको पता है, मुझे पता है कि आपको भी वो जानते हैं कि आप क्या करते हो। तो इससे सबसे बेहतर बचने का तरीका है कि आप उस मेल को आप ओपन करें बट आप इग्नोर करते हैं, उनको डेटा आप मत दें, वो खुद ही उसको इनएक्टिव मान करके कहीं ना कहीं चले जाएंगे। अभी यहाँ पे रियल ईमेल कौन सी है और फेक ईमेल कौन सी है, ये जानने का सबसे बेहतर तरीका क्या है। अभी आप वहां पे जब ईमेल कोई भी सपोज करें कि मैं ईमेल आपको करता हूं और बल्क में बहुत सारे लोगों को ईमेल कर देता हूं, तो वहां पे क्या आएगा my dear friends, सबसे ऊपर आता है कंपनी, जिस भी कंपनी का ईमेल आता है सबसे ऊपर उस कंपनी का ईमेल का नाम आता है। सपोज करें कि मेरा नाम, मेरी कंपनी है H D F S dot com करके मेरी कंपनी की वेबसाइट है, N H D F S dot com करके ही at the rate dot com करके अ, मेरी जो है ना यहाँ पे ईमेल भी है। तो उसके नीचे क्या होता है कि अगर कोई रियल ईमेल है और वहाँ पे उस ईमेल के थ्रू जब वो आपको ईमेल करता है, वो रियल चीज़ है, तो वो एक्चुअल में अपनी वेबसाइट को ज़रूर मेंशन करता है या फिर कंपनी की प्रोफाइल को ज़रूर मेंशन करता है। आप onpassive के पुराने ईमेल को चेक करें, आप onpassive के जो पुराने ईमेल्स हैं जो आपको ओ कनेक्ट के रूप में आए या फिर किसी भी रूप में आए, तो वहाँ पे onpassive के प्रोफाइल या फिर onpassive का जो वेबसाइट है वो ज़रूर मेंशन किया गया है। एंड जो भी प्रोसेसर से ईमेल होगा तो वहाँ पे एक प्रोफेशनल ईमेल के साथ में आपको वेरिफिकेशन का जो ईमेल होगा आपका, वहाँ पे उस, उस प्रोसेसर का नाम भी लिखा होगा एंड वो एक अलग ही ईमेल होगा। ऐसा नहीं है कि ढाई मिलियन डॉलर आपको यहाँ पे दे रहे हैं, आप ये अपना नंबर दें, ये दें। तो एक्चुअल में आपने जितना विड्रॉल लगाया है उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे ईमेल आने वाला है, आपने जो भी वहाँ पे किया है उसके अकॉर्डिंग ईमेल आने वाला है। और सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपनी अल्टरनेट ईमेल के साथ में उस ओमेल को भी जांच करें जो आपकी एक्चुअल में ओमेल आईडी है जिस पर आपने विड्रॉल लगाया है, क्योंकि ओमेल आईडी पर भी आपको ईमेल मिलेगा एंड आपकी अल्टरनेट ईमेल आईडी पर भी ईमेल मिलेगा। बाकी सारी जितनी भी ईमेल्स आती हैं वो कहीं ना कहीं ईमेल मार्केटिंग लोग करते हैं, एक्चुअल में इनएक्टिव एक्टिव करके फिर बाद में वो ऑडियंस को टारगेट करते हैं। ये ईमेल मार्केटिंग कहलाती है और हमें इससे बिल्कुल डरना नहीं, क्योंकि हम एक डिजिटल इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और हम उनकी कहीं ना कहीं एक डिजिटल लिस्ट में शामिल हैं। तो इसीलिए अभी तक हमें उस तरीके का उन्होंने टारगेट नहीं किया है। वो चाहते हैं कि हम उनकी कंपनी के साथ काम करें या फिर जो भी वो फ्रॉड करना चाहते हैं, क्योंकि कई सारी फ्रॉड में मेल होती हैं, वो आपका बैंक अकाउंट कई सारी चीज़ें वो आपसे मांगने की कोशिश करेंगे, वो आपको देना नहीं है, फ़ोन नंबर आपको देना नहीं है, अपने बैंक डिटेल आपको देनी नहीं है बिल्कुल भी। अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि जो एक्चुअल में आपकी ईमेल है वो आपकी ओमेल पे भी मेंशन की गई होगी। ओके, तो ओमेल एंड ईमेल, उसके बाद में आप अपने स्पॉन्सर से ज़रूर कनेक्ट करें कि ये ईमेल सही है या गलत है, ताकि वो आपका स्पॉन्सर लीडर से पूछ कर या आप लीडर से पूछेंगे तो then वो आपको क्लियर करेंगे। तो my dear friends, यही थी जानकारी, तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं।